हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah. My name is Nupur Sharma और आज बच्चों हम लोग करने वाले हैं ये बहुत ही छोटी छोटी सी और प्यारी प्यारी सी पोएम जिनका नाम है dust of snow and fire and ice. ठीक है, फटाफट से कर लेते हैं इनको। चले, सबसे पहले हम लोग करेंगे DUST of SNOW. जी हाँ, DUST of SNOW. क्या लिखा है इसमें? The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. भाई यहाँ क्या बोल रहा है पोएट? पोएट कहता है कि जिस तरह से एक क्रो ने मेरे ऊपर शेक किया है dust of snow from a hemlock tree, जो ये DUST of SNOW यानी स्नो के पार्टिकल्स इस हेमलॉक ट्री से उसने दिया है मेरे हार्ट को एक चेंज ऑफ मूड और बचाया है उस दिन को जो मैंने रूड कर दिया था, यानी कि बर्बाद कर दिया था, हेल्ड इन रिग्रेट। भाई देखो, इस तरह की जो पोएम्स होती है ना, इनके दो मीनिंग्स होते हैं। एक होता है लिटरल मीनिंग, यानी कि जो हमें पढ़कर समझ में आ रहा है, और एक होता है इसका मेटाफोरिक मीनिंग, यानी कि सिंबॉलिक मीनिंग, जो इसके पीछे जो है वो मीनिंग छुपा हुआ होता है। अब हमें लिटरल मीनिंग तो समझ में आ गया कि एक पर्सन जो है वो हेमलॉक ट्री के नीचे बैठा हुआ है, एक कौवे ने उसके ऊपर जो है वो डस्ट ऐसे फेंकी, यानी जरा सा उसके ऊपर स्नो जो है वो छिड़क दी उसके कंधे के ऊपर। जब उसे उसका एहसास हुआ, जब उसके उसको ठंडक महसूस हुई, तो उसका जो है मूड चेंज हो गया और उसका वो दिन बच गया जिसे वो बर्बाद करने वाला था। जी हाँ, यही है इसकी समरी में। Poet was standing under a hemlock tree, a crow shook off the dust that had fallen on the tree. ठीक है, उसने जो है डस्ट से जो है उसके ऊपर शेक करी। स्नो जब जैसे ही पोएट के ऊपर गिरी तो उसका उसको एहसास हुआ और क्या हुआ, उसका मूड चेंज हो गया। It ended all the sadness that had filled his mind, thus it saved his day. भाई हमारे जो पोएट है ना, उसका मूड बहुत ज्यादा खराब था। पोएट ने तो बस डिसाइड कर लिया था कि मैं तो अपना पूरा दिन जो है बर्बाद ही करने वाला हूँ, रोते रोते बिताने वाला हूँ, बिल्कुल रिग्रेट में बिताने वाला हूँ। ठीक है, लेकिन उसका जो ये दिन कैसे बचा, जब क्रो ने ऐसा किया। ये जो पूरे के पूरे पोयम है ना बच्चों, बड़ी सिंपल सी लग रही है देखने में, लेकिन यहाँ आपने एक बात नोटिस करी, यहाँ क्रो और हेमलॉक ट्री मेंशन्ड है। पता है क्रो को डेथ के साथ जो है वो रिलेट किया जाता है। क्रो और हेमलॉक ट्री दोनों को ही सिंबल्स ऑफ डूम माना जाता है, नेगेटिव माना जाता है। आपको पता है ना मिथ्स एंड सुपरस्टिशंस क्या होते हैं? मिथ्स एंड सुपरस्टिशंस होते हैं कि हम लोग अंधविश्वास जो होते हैं, ठीक है, कि बिल्ली रास्ता काट गई, आंख फड़क रही है और हाथ में खुजली हो रही है, कुछ गलत होने वाला है, मतलब कुछ पैसा आने वाला है, आंख फड़की तो कुछ गलत होने वाला है। तो इस तरह के मिथ्स एंड सुपरस्टिशंस पे हम लोग विश्वास करते हैं।
वैसे ही लोग बहुत सारे विश्वास करते हैं कि क्रो जो है क्योंकि वो ब्लैक कलर का होता है इसीलिए वो नेगेटिव एस्पेक्ट में उसे देखते हैं। हेमलॉक ट्री जो कि एक पॉइजनस ट्री होता है, जी हाँ वो एक पॉइजनस ट्री होता है जिसके ऊपर व्हाइट फ्लावर्स होते हैं, तो लोग जो है उसे क्या बोलते हैं कि भाई ये तो गलत है, you know ये ट्री जो है सिंबल ऑफ डूम है। वेयर एज जब हम आइस की बात करते हैं, आइस होती है बिल्कुल आइवरी वाइट कलर की होती है, तो उसको प्योरिटी के साथ रिलेट किया जाता है। पर हमारे पोएट ने इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया कि एक कौआ जो कि हेमलॉक ट्री पर बैठा हुआ था, दोनों सिंबल्स ऑफ डूम है, उसने मेरे ऊपर स्नो गिरी। भाई पोएट ये भी तो सोच सकता था कि मेरा दिन और भी ज्यादा बर्बाद हो जाएगा। नहीं, पोएट हमारा यहाँ बहुत ऑप्टिमिस्टिक है। जी हाँ, वो ऑप्टिमिस्टिक है, वो बहुत पॉजिटिव है। वो कहता है कि भाई वो, वो वाला पर्सन है जो कहता है ग्लास इज हाफ फुल, उसने नेगेटिविटी नहीं, यहाँ पॉजिटिविटी ढूंढी। जी हाँ बच्चों, उसने कहा कि ये जो है ना आ, ये बिल्कुल एक पॉजिटिव चीज है, मैं इससे बिल्कुल भी परेशान नहीं होने वाला हूं। और उसने इसको कैसे लिया जो है कि बस अब मेरा जो दिन मैं बर्बाद करने वाला हूं उसे मैं किसी पॉजिटिव काम में लगाने वाला हूं। तभी बच्चों इसकी थीम क्या है, इस चैप्टर की, इस पोएम की थीम है even a simple thing can have a large impact and significance. एक छोटी सी चीज कई बार उसका बहुत बड़ा, बहुत बड़ा इफेक्ट जो है वो पड़ सकता है। छोटी सी चीज है, देखो भाई DUST of SNOW, यानी कि जरा सी स्नो ही तो गिरी है उसके कंधे पे, उसकी ठंडक की जब उसे एहसास हुई तो उसका मूड पूरी तरीके से बदल गया। उसने सोचा कि नहीं भाई मैं जो है अपना दिन बर्बाद नहीं करूंगा, मैं तो इसे पॉजिटिवली जो है वो स्पेंड करने वाला हूं। देखो इससे क्या पता चलता है भाई, एग्जाम्पल के तौर पर जब एक छोटा सा बच्चा है, छोटा सा बच्चा जो है ना वो सभी को देख के स्माइल करता है, वो किसी के बीच में फर्क नहीं करता, ठीक है, कोई भी उसके सामने आएगा उसे देख के जो है वो स्माइल करने लगेगा। हमारा दिन जो है बहुत खराब जा रहा है, हम जो है वो बहुत ज्यादा उदास है, एक जो बेबी जैसे ही देख के हमें स्माइल करेगा ना, हम उस बेबी के साथ थोड़ी सी देर खेलेंगे, एक मिनट भी खेलेंगे ना, तो हमारा मूड पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। जी हाँ, यही ये पोएट कहना चाहता है कि भाई छोटी सी चीज है, पूरा दिन बर्बाद किया है, लेकिन बेबी की स्माइल से किस तरह से आपका दिल जो है वो पिघल गया, आपका दिन जो है वो बन गया। तो यही इस पोयम की जो है वो थीम है कि छोटी सी चीज आपके मूड को चेंज कर सकती है, पॉजिटिव बना सकती है। पोएट से हमें सीखना चाहिए कि उसने किसी मिथ्स एंड सुपरस्टिशंस पे विश्वास नहीं किया, उसने नेगेटिविटी को नहीं देखा, क्रो और हेमलॉक ट्री को, ठीक है, उसने नेगेटिवली ना देखकर पॉजिटिवली देखा और उसने सोचा कि चलो भाई जो दिन मैं बर्बाद करने वाला था अब मैं कुछ बढ़िया काम करूंगा, अब मैं कुछ प्रोडक्टिव, कुछ क्रिएटिव काम करूंगा और दिन का सही यूज मैं करने वाला हूं।
चलिए, ये जो पोएम है बच्चों, इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B, A B A B इसकी राइमिंग स्कीम है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके पोएटिक डिवाइसेस की। पोएटिक डिवाइसेस इसमें क्या क्या है बच्चों? सबसे पहले है यहाँ पर एलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है भाई? रिपीटेशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड्स। जब कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट रिपीट हो रहे होते हैं, बिल्कुल अगर हम ध्यान से देखें यहाँ क्या लिखा है, has given my heart. Has given my heart में H and H is being repeated. जी हाँ, एच और एच जो कि एक कॉन्सोनेंट है वो रिपीट हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर एलिट्रेशन है। दूसरा आता है आपका कॉन्सोनेंस। कॉन्सोनेंस का मतलब होता है repetition of the vowel sound. यहां कौन सा वॉवल साउंड रिपीट हो रहा है? ओ। ओ क्या है? एक वॉवल। कौन सी लाइन में रिपीट हो रहा है? Shook down on me. Shook down on me में ओ ओ ओ, चार बार ओ रिपीट हो रहा है, वॉवल साउंड रिपीट हो रही है ओ की, तो हेंस यहां पर है आपका कॉन्सोनेंस। तीसरा आता है बच्चों एंजैम्बमेंट। भाई पोएट को जरा ध्यान से देखो इस पोएम को, यहां पर क्या है? यहां पर कोई फुल स्टॉप नहीं है, कोई कॉमा नहीं है, एक के बाद एक लाइन जो है वो कंटिन्यू हो रही है, तो इसे हम कहते हैं एंजैम्बमेंट। एंजैम्बमेंट का मतलब क्या होता है? That when the line is being continued to the next line without the use of punctuation marks. कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है देखो भाई एंड में, और सीधा लाइन कंटिन्यू हो रही है, तो यहां पर आ गई आपकी एंजैम्बमेंट। आगे है आपकी इमेजरी। इमेजरी का मतलब क्या होता है? इमेजरी का मतलब होता है when the poet uses your five senses to create an image in your mind. कोई भी आपके फाइव सेंसेस का यूज करता है। यहां आपको क्या बोल रहा है वो कि एक कौवा बैठा था हेमलॉक ट्री पे, उसने मेरे ऊपर जो है वो डस्ट जो है वो फेंकी। जब पोएट ने ये बात कही तो क्या आपके मन में एक विजुअल इमेज क्रिएट नहीं हुई? आपके मन में एक इमेज बन गई ना कि हाँ एक कौवा बैठा हुआ है, उस कौवे ने जो है ऐसे फेंका होगा पोएट के ऊपर और उसकी ठंडक का उसे एहसास हुआ। तो ये सब बातें सुनने के बाद जो है आपके मन में एक विजुअल इमेज क्रिएट हो गई। तो पोएट बिल्कुल सक्सेसफुल रहा और उसने आपके मन में ये पोएटिक डिवाइस जो है यूज करके इमेज आपके मन में क्रिएट कर दी। चलिए मेटाफर, यहाँ पर मेटाफर भी है। मेटाफर का मतलब क्या होता है बच्चों? मेटाफर, यहां पर मेटाफर है आपका dust of snow. Dust of snow, dust of snow क्या है? Basically particles of snow. Dust, वैसे डस्ट क्या होता है? डस्ट का मतलब होता है धूल, तो यहाँ धूल थोड़ी ना गिरी थी उसके ऊपर। DUST of snow का मतलब है स्नो के पार्टिकल्स। जी हाँ, यहाँ पर स्नो के पार्टिकल्स को कंपेयर किया गया है डस्ट के साथ, दैट इज वाई यहाँ पर मेटाफर है आपका डस्ट। आगे आपका सिनेकडोश। सिनेकडोश क्या होता है? सिनेकडोश एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग पोएटिक डिवाइस होता है, विच इन विच क्या होता है, एक छोटा सा वर्ड जो है पूरे होल को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, छोटा सा वर्ड है पूरे होल को वो रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे कि भाई सेकंड पैराग्राफ में देखो, इसमें क्या लिखा है, has given my heart a change of mood.
ये जो हुआ मेरे साथ इंसिडेंट, ये जो मेरे ऊपर जो है वो बर्फ गिरी, उसकी वजह से मेरा दिल का चेंज हो गया मूड। तो क्या सिर्फ पोएट के दिल का मूड चेंज हुआ? जी नहीं, पोएट के पूरे की पूरी बॉडी, पूरा का पूरा जो है उसका मूड जो है वो चेंज हुआ। तो यहाँ पर has given my heart a change of mood है आपका सिनेकडोश, यानी कि हार्ट जो है वो पोएट की पूरी बॉडी को, उसको पूरे होल को रिप्रेजेंट कर रहा है। सिर्फ उसका हार्ट नहीं चेंज हुआ, पूरा का पूरा वो चेंज हो गया इस छोटे से इंसिडेंट से। जी हाँ, इस छोटे से इंसिडेंट से। तो यहाँ हमें इस पोएम से क्या सीखना चाहिए बच्चों कि भाई लाइफ में हम कभी भी परेशान होना तो हमें कोई पॉजिटिविटी ढूंढ लेनी चाहिए अपने आसपास, और पॉजिटिविटी ढूंढ लेनी चाहिए। जैसे कि कभी भी हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि भाई काली बिल्ली रास्ता काट गई, भाई काली बिल्ली ने तो भाई हमारा दिन खराब कर दिया। नहीं, आप ये सोचो काली बिल्ली भी कहीं जा रही होगी, हो सकता है आप काली बिल्ली आपके साथ खेलने के लिए आ जाए, ठीक है, खेलने के लिए आपके साथ आ रही है, ये भी एक छोटा सा इंसिडेंट है। आपका मन हो सकता है बहुत ज़्यादा खराब हो और आप किसी को कहो कि तुम कह रहे थे ना कि काली बिल्ली काटने से रास्ता खराब हो जाता है, पता है मैं उस काली सी बिल्ली वो कितनी क्यूट है, मैंने उस बिल्ली के साथ खेला, मेरा तो मूड ही चेंज हो गया। तो भाई काली बिल्ली को डूम के साथ मत कंपेयर करो, बल्कि पॉजिटिवली आपको लेना है। मिथ्स एंड सुपरस्टिशंस पर विश्वास नहीं करना है, यही हमें पोएट इस पोएम में सिखा रहा है बच्चों। चलिए अब करते हैं fire and ice. क्या लिखा है? Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction, ice is also great and would suffice. भाई बच्चों, अभी पिछली जो हमने पोएम देखी थी जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी थी, ये भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है, दोनों के दोनों नेचर से बहुत ज्यादा रिलेटेड है। भाई पिछले पोएम में हम लोग देख रहे हैं कि सब बहुत पॉजिटिव है, ठीक है, बहुत ऑप्टिमिस्टिक टोन जो है उसमें यूज की गई है, लेकिन इस वाली पोएम में जो पोएट है वो क्या कह रहा है? Poet is talking about the end of the world. वो कह रहा है कि क्या होगा जब दुनिया खत्म होगी और दुनिया कैसे खत्म होगी। भाई हम लोग कई बार एपोकलिप्टिक मूवीज जो है वो देखते हैं, जब एपोकलिप्स आ जाता है दुनिया खत्म हो जाती है, ठीक है, बड़े सारे रीजंस होते हैं दुनिया खत्म होने के। यहाँ क्या रीजन बताया गया है? FIRE and ice. यहाँ पोएट कह रहे हैं कि दो तरीके हैं जिससे दुनिया खत्म हो सकती है, ठीक है, और क्या कह रहे हैं वो? कह रहे हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि फायर से खत्म होगी दुनिया, कुछ लोग कहते हैं कि आइस से जमकर खत्म होगी। यहां पर पोएट ने यह मान लिया है कि दुनिया दो लोगों में डिवाइडेड है, दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक हिस्से में लोग कहते हैं कि भाई फायर से खत्म होनी चाहिए, एक में कहते हैं कि आइस से खत्म होनी चाहिए, और दोनों ही अपने रीजंस दे रहे हैं।
वो कह रहे हैं From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. यहाँ पोएट जस्टिफिकेशन दे रही है कि भाई मैं इतना ज्यादा डिजायर को जानता हूँ, डिजायर लोगों के अंदर इतना ज्यादा डिजायर है, इतना ज्यादा लस्ट है, एवरेस है, इतना ज्यादा एंगर है कि मैं मानता हूं कि फायर से ही खत्म होना चाहिए। दूसरी ओर वो ये भी कहता है but if it had to perish twice, अगर दो बार दुनिया को खत्म होना होगा तो मैं कहूंगा कि आइस भी ठीक है। I know enough of hate, वो कहते हैं मैं नफरत को इतना ज्यादा जानता हूं, मैं कहता हूं कि आइस भी भाई बढ़िया है, आइस भी सही है, आइस से भी जमकर लोगों को मर जाना चाहिए क्योंकि वो भी सफाइस करेगी, वो भी सफिशिएंट होगी। क्यों कहता है पोएट ऐसा, इतना नेगेटिव क्यों हो रहा है भाई पोएट, ऐसी बातें क्यों बोल रहा है? बेसिकली क्या है, ह्यूमन इमोशंस। यहाँ ह्यूमन इमोशंस की बात हो रही है बच्चों। सबसे पहले डिजायर की बात हो रही है। डिजायर का मतलब क्या है? डिजायर में आ गया आपका इमोशंस लाइक लस्ट, डिजायर, ठीक है। ये जो है ना एवरेस जो लोगों के अंदर होता है, एवरेस का मतलब जो लालच होता है, ग्रीड जो लोगों के अंदर होता है ना, वो इतना ज्यादा है। हम लोग कहते हैं ना यार इस पर्सन के अंदर कितनी ज्यादा आग है, कितनी ज्यादा जिसे कहते हैं ना गर्मी है इसके अंदर, किस चीज की, सब चीजों का, लालच की, वो हर चीज को जो है वो हासिल करना चाहते हैं। आपने देखा होगा कई सारे ऐसे लोग हैं जो गरीब लोगों का भी हक जो है वो मार लेते हैं और जो है वो बहुत ज्यादा गलत काम करते हैं। बहुत ज्यादा उनके अंदर क्या होता है, इतना ज्यादा ग्रीड भरा होता है कि बस उन्हें अपने आगे कुछ नजर नहीं आता। और वो लोग ये जो उनके अंदर ये इमोशंस होते हैं वो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव होते हैं, इससे वो खुद को ही खत्म कर रहे हैं। दूसरे तरीके के लोग होते हैं जिनके अंदर बहुत ज्यादा हेट होता है। ऐसे लोग कैसे होते हैं बच्चों? कोल्ड हार्टेड होते हैं। जी हाँ, ये बहुत ज्यादा क्रूअल होते हैं, कोल्ड हार्टेड समझ रहे हो, जिनके अंदर मतलब पत्थर का दिल, एक तरह से बर्फ का दिल हो चुका होता है, वो बिल्कुल मतलब उनके अंदर ऐसा होता है इमोशंस होते ही नहीं है। वो लोग ऐसे पर्सन होते हैं, इतनी ज्यादा क्रुएलिटी करते हैं। कैसे पर्सन की बात करें, यहाँ बात करें वो लोग जो कभी किसी को मारने से पहले सोचते नहीं है। कई सारे ऐसे लोग हैं, हम लोग देखते हैं कि एनिमल्स के साथ बहुत ज्यादा गलत करते हैं, एनिमल्स के साथ जो है उन्हें क्रुएलिटी करते हैं, और मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ कि किस तरह के ऐसे लोग होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो दूसरी कम्युनिटी के लोगों को, कई बार कम्युनल रियॉट्स जब हो जाते हैं तो वो दूसरे पर्सन को मार देते हैं। किसी पर्सन को मारने के लिए कैसा, मतलब कितना ज्यादा दिल कैसा होगा उनके अंदर, बिल्कुल वार्मथ नहीं है बच्चों, वार्मथ नहीं है, वो बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। इस तरह के लोगों को वो कहते हैं कि जमकर ही ऐसे लोगों को मर जाना चाहिए। पोएट कहता है some feel that the world will end in fire, others say it will end in ice. The poet says both of them are capable of destroying the world. दोनों जो है वो वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। Fire is equated with desire.
फायर को डिजायर के साथ रिलेट किया है और आइस को हेट्रेड के साथ। दोनों में इतनी ताकत है कि वो वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। बच्चों हमारा पोएट जो है हमें पता है क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि आपके अंदर ना ये दोनों टाइप के इमोशंस नहीं होने चाहिए। ये दोनों टाइप के इमोशंस सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग होते हैं। ये दोनों के दोनों आपको खुद को ही बर्बाद कर देंगे। आप सोच भी नहीं सकते हो, आपको लगेगा कि ठीक है ये इमोशंस ओके हैं, लेकिन ये इमोशंस आपको धीरे धीरे करके जो है वो खा जाएंगे। ठीक है, अपोकलिप्स आ ही जाएगा, आप ही जो है वो खत्म हो जाएंगे। ठीक है, तो पोएट आपको जो है वो रीजन देने की कोशिश कर रहा है। वो कह रहा है if you will not control these emotions, these emotions will start controlling you. ठीक है, अगर आप अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं कर सकते तो आपके इमोशंस आपको कंट्रोल करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, आपने देखा है ना इस तरह के लोगों को आप जानते हैं, ठीक है, जिनके अंदर बहुत ज्यादा लालच होती है, बहुत ज्यादा ग्रीड है, हर चीज को पाने की इच्छा उनके अंदर बहुत ज्यादा हीट होती है, तो वो कहते हैं ऐसे लोगों को ना फटाफट से खत्म हो जाना चाहिए। फायर जो है, फायर को क्या माना जाता है? फायर को माना जाता है प्योरिटी। प्योर हो जाएगा कोई फायर में जल के, जो फायर है वो फटाफट से जो भी उसके आगे आता है उसको फटाफट से जो है वो जला देती है, रैपिड डिस्ट्रक्शन जो है कर देती है। वेराज आइस की हम लोग बात करते हैं, आइस करती है स्लो डिस्ट्रक्शन। जी हाँ, धीरे धीरे जो है वो मारती है। ऐसे लोग जिनके अंदर बहुत ज्यादा नफरत भरी होती है वो कहते हैं कि उन्हें तो है ना धीरे धीरे जो है वो मरना चाहिए। भाई आइस अगर आ गई, आइस यानी कि सब कुछ ठंडा हो गया, टेम्परेचर इतना ज्यादा लोअर हो जाएगा, बहुत ज्यादा कम टेम्परेचर होने की वजह से क्या होगा, सारी चीजें धीरे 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 करके खत्म हो जाएंगी। वही हमारा पोएट जो है वो कहने की कोशिश कर रहा है, वो लोगों को सावधान कर रहा है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने पिछले पोएम में जैसे एक अच्छा मैसेज दिया था, यहाँ भी अच्छा मैसेज वो देने की कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई अपने इमोशंस पर कंट्रोल कर लो, ये सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग है, ये दुनिया आप ही की वजह से खत्म हो गई। सही तो वो कह रही है, ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये हमारी ही वजह से तो हो रही है, जितने भी ये पोल्यूशन जो है इतना ज्यादा बढ़ रहा है और पॉपुलेशन राइज हो रही है, ये जितने भी गलत चीजें जो है वो हो रही है, डिस्ट्रक्शन जो इस अर्थ का हो रहा है, that is because of human emotions. लोगों के इमोशंस उन पर इतने ज्यादा हावी हो गए हैं कि भाई पता नहीं चलेगा कि दुनिया कब खत्म हो गई। तो यहाँ ये जो है वो कह रहे हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं भाई पोएटिक डिवाइसेस की। पोएटिक डिवाइसेस इसमें क्या है? एजोनेंस। सबसे पहले हम लोग देखेंगे एजोनेंस। एजोनेंस कहाँ दिखाई दे रही है भाई बच्चों आपको? एजोनेंस देखो भाई, those who favor fire, I hold with those who favor fire. इस लाइन को अगर आप ध्यान से देखोगे, यहां पर भी ओ जो है वो रिपीट हो रहा है। मैंने आपको भी बताया एजोनेंस क्या होता है। Assonance is repetition of the vowel sound. Vowel sound bar bar repeat हो रही है। यहां कौन सा वॉवल साउंड रिपीट हो रहा है? ओ। ओ बार बार इस लाइन में रिपीट हुआ है। I hold with those who favor fire. Alliteration. Alliteration होता है repetition of the consonant sound. यहां कौन सा कॉन्सोनेंट रिपीट हो रहा है भाई फर्स्ट लाइन में? सम से।
सम से में एस और एस, भाई एलिट्रेशन क्या होता है, वर्ड के स्टार्टिंग में जो कॉन्सोनेंट है वो अगर रिपीट हो रहा हो, वर्ड के स्टार्टिंग में एस है, इस वर्ड के स्टार्टिंग में भी एस है, एस एस रिपीट हो रहा है, तो दैट इज वाई यहां पर है आपका एलिट्रेशन। तीसरा है आपका मेटाफर। मेटाफर आपको पता है कंपैरिजन वर्ड्स होते हैं, कंपेयर करने के लिए। भाई यहां हम लोग सीधी तरीके से देख सकते हैं फायर को कंपेयर किया गया है डिजायर से और आइस को कंपेयर किया गया है हेट्रेड से, तो ये दोनों जो है वो मेटाफर जो है वो बन जाते हैं। ठीक है, मेटाफर आपको पता है ना, कंपैरिजन वर्ड्स होते हैं। यहां किसका कंपैरिजन हुआ है आप लोग देख सकते हैं, fire and ice का, फायर का डिजायर के साथ और आइस का हेट्रेड के साथ। आगे है आपका personification. Personification as the name suggest, person, व्यक्तिकरण जब हम लोग कर देते हैं, व्यक्तिकरण का मतलब क्या होता है, जब हम किसी इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को या फिर किसी एनिमल को या किसी भाई हम लोग बर्ड को हम लोग इट ना कहकर ही कहें या फिर उसे पर्सन से कंपेयर करें। ठीक है भाई, जैसे यहाँ पे फायर है ना और आइस है, ऐसा लग रहा है कि पोएट कहने की कोशिश कर रहा है कि फायर और आइस जो है वो बर्बाद कर देगी इस दुनिया को। जैसे कि fire and ice के अंदर अपने खुद के इमोशंस हैं, वो सोच रहे हैं कि हम तो दुनिया को बर्बाद ही कर देंगे, यहाँ उन दोनों को केपेबल दिखाया गया है दुनिया को बर्बाद करने की। तो एक पर्सन के साथ, एक व्यक्ति के साथ उन्हें कंपेयर किया गया है। तो यहां पर पर्सोनिफिकेशन हुआ है fire and ice का, जिन्हें बताया गया है कि वो जो है अर्थ को डिस्ट्रॉय कर देंगे। ऐसी कैपेबिलिटीज जो सिर्फ की एक पर्सन में हो सकती हैं। आगे है आपकी इमेजरी। इमेजरी मैंने आपको भी बताई, इमेजरी का मतलब होता है जब आपके मन में इमेजेस क्रिएट कर दी जाती हैं। यहाँ भी विजुअल इमेजेस क्रिएट की गई हैं। किस तरह की इमेजेस हैं, बोला गया है आइस से खत्म होगी, फायर से खत्म होगी, हमारे मन में इमेज भी बननी शुरू हो गई। भाई मैंने तो जब ये पोएम पहली बार पढ़ी थी तो मुझे एक्चुअली में हीट फील होने लगी थी कि फायर से जब हम जलेंगे तो कितना दर्द होगा, कितना ज्यादा जो है वो फील होगा। आइस से दुनिया खत्म होगी तो भी कितना ज्यादा टेम्परेचर लोअर हो जाता है, हाइपोथर्मिया हो जाता है। तो इंसान एक तरह से डरने लगता है, अपने मन में एक विजुअल इमेज जो है वो क्रिएट करने लगता है। तो इसी तरीके की इमेजरी यहाँ पर यूज की गई है। आगे है आपका एनाफोरा। एनाफोरा यानी रिपीटिशन होती है जब स्टार्टिंग में सम से सम से, दोनों लाइंस में सम से और सम से रिपीट हुआ है, तो यहां पर है आपका एनाफोरा। ठीक है, दो वर्ड्स जो है यहां रिपीट हो रहे हैं कॉन्सिक्यूटिव लाइंस में, कॉन्सिक्यूटिव सम से सम से, तो यहां हो गया आपका एनाफोरा। लास्ट में है आपका सिंबलिज्म। सिंबलिज्म भाई ये पूरी की पूरी पोयम ही सिंबॉलिक है, मेटाफोरिक है। यहां पर आपको डरा रहा है पोएट, सिंबलाइज कर रहे हैं कि भाई आग से ही रिलेटेड है, ये जो आपकी डिजायर है ना वो फायर है, और जो ये आपका हेट्रेड है दैट इज आइस, वो कोल्डनेस से उससे रिलेट किया गया है। सिंबलिज्म, यहाँ फायर और आइस को एज अ सिंबल यूज किया गया है।
मेटाफर और सिंबल इसमें सेम होंगे। आई होप आपको इसका सिंबलिज्म जो है वो समझ में आ गया होगा। पूरी की पूरी पोएम सिंबॉलिक है, ये सिंबॉलिक है फॉर योर ओन इमोशंस, जो आपके सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग इमोशंस हैं। एंड में मैं क्या कहूंगी, क्या कहेंगे हम लोग? That control your emotions, start controlling your emotions, otherwise your emotions will start controlling you. भाई बच्चों, अगर आप भी लालच करते हो ना कि चलो वीडियो गेम खेल लेते हैं, पढ़ाई बाद में करेंगे, तो ये आपका लालच है, ठीक है, ये भी आपका ग्रीड है कि हम लोग थोड़ा और एंटरटेनमेंट कर लेते हैं, थोड़ा सा और एंटरटेनमेंट कर देते हैं, इस वाली वीडियो को फटाफट से स्किप कर देते हैं, टू एक्स पे जो है सुनकर खत्म कर देंगे और जो है फटाफट से हम लोग दूसरी वीडियो जो है वो देख लेंगे, ठीक है। ये भी आपका ग्रीड है बच्चों, तो इस तरह के ग्रीड को आपको खत्म करना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा। पोएट ने आपको यहाँ पर स्पेसिफाई किया है। आई होप आपको ये दोनों पोएम्स जो हैं वो अच्छे तरीके से समझ में आ गई होंगी। Thank you so much for this amazing session. मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.